नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Healthy Product Review चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं Mamaearth retinol face serum का। अगर आपको fine lines या फिर wrinkles की प्रॉब्लम है जो कि अक्सर 35 की एज के बाद में जोर भरना है वो शुरू कर देती है और आफ्टर 40 सबसे ज़्यादा यह प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है fine lines और wrinkles की। यह इफेक्ट एजिंग का इफेक्ट है और जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है स्किन जवाब देने लगती है। तो ऐसे में हमें एक ऐसी चीज़ चाहिए जो कि Anti aging का काम करे, तो उसमें सबसे बढ़िया स्किन के लिए इंग्रेडिएंट रहता है रेटिनॉल, जो कि Anti aging active है वो कहा जाता है। इस serum को लगाना कैसे है, कौन इस serum को इस्तेमाल कर सकता है, कौन इस्तेमाल नहीं कर सकता है, क्या इसके कुछ साइड इफेक्ट वगैरह भी देखने को मिलते हैं, ये सब जानकारी आपको इस review में देखने को मिलेगी। तो शुरुआत में हम प्राइस और पैकिंग से review की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, Mamaearth retinol face serum जो कि कुछ इस तरीके की पैकिंग में आती है। पैकिंग premium quality की देखने को मिलती है, ऊपर पंप वाली पैकिंग है जिससे कि इसको यूज करना है वो बहुत ही आसान हो जाता है, ट्रेवल फ्रेंडली है। इसके अलावा प्राइस की बात करें तो 799 इसकी एमआरपी देखने को मिलती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो ऑनलाइन अवेलेबल है। आजकल mamaearth के सभी प्रोडक्ट ऑफलाइन भी मार्केट में अवेलेबल है, तो आप जहां चाहे वहां से आप इसको खरीद सकते हैं। ऑनलाइन आपको खरीदना है तो Amazon, Flipkart, Nykaa, Purplle और mamaearth की वेबसाइट कहीं से भी आप इसको ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। सबकी लिंक्स मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पड़ी हैं। अगर आप dilip2022 code को अप्लाई करते हैं mamaearth dot in पर जाकर तो आपको flat 20% वहां पर Discount है वो देखने को मिलेगा। अब मैं बात करूंगा serum कैसी है। क्रीमी टेक्सचर में इसको आप देख सकते हैं वीडियो में, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। इसका जो कलर है वो व्हाइट देखने को मिलता है, क्रीम टेक्सचर है, आप वीडियो में जैसा कि देख पा रहे हैं। How to use की बात करें, मतलब कि इस retinol serum को लगाना कैसे, इसकी बात करें तो मैं आपको सलाह दूंगा सबसे पहले अपने फेस को क्लींजर या फिर face wash की मदद से साफ करें, धोएं। इसके अलावा आप साफ पानी से चाहे तो साफ पानी से भी चेहरे को वॉश कर सकते हैं। इसके बाद में आपको इस serum को लगाना है। सबसे पहले serum को अपने फेस के ऊपर डॉट डॉट करके फैलाएं, फिर उसके बाद में fingertips की मदद से अच्छी तरीके से मसाज करें और फिर आपको छोड़ देना है रात भर के लिए। मैं आपको यहाँ पर एक स्पेशल बात बताना चाहूंगा कि आप mamaearth या फिर कोई भी retinol serum इस्तेमाल कर रहे हैं तो सिर्फ रात को ही आपको उस serum को इस्तेमाल करना है, रात भर लगाकर छोड़ देना है। बाकी दिन को रेटिनॉल को serum जो होती है उसको मैं लगाने की आपको सलाह है वो नहीं दूंगा। इसके अलावा जब भी आप दिन में बाहर जाए डायरेक्ट sunlight में, तब आपको sunscreen है वो जरूर लगानी है ताकि आपका जो प्रोडक्ट आप कोई भी इस्तेमाल कर रहे हैं उसका जो इफेक्ट है वो आपको विजिबल रूप से जल्दी देखने को मिलेगा। sunscreen है वो जरूर लगाएं, आपको यह मेरी तरफ से एक पर्सनल सलाह रहेगी। क्या है इसमें इसकी बात करें, मतलब कि इस Mamaearth retinol serum में क्या क्या चीजें है वो देखने को मिलती है, क्या क्या इंग्रेडिएंट देखने को मिलते हैं, इसकी बात करें तो रेटिनॉल सबसे मेन इंग्रेडिएंट रहता है जो कि Anti aging effect करने का काम करता है, जैसा कि मैंने पहले कहा। इसके अलावा इसमें बाकुची भी शामिल है जो कि स्किन को यूथफुलनेस देने और स्किन को जवान बनाए रखने में और स्किन को क्लियर करने में फायदा करता है। एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज के साथ में बाकुची है वो आता है। अब हम बात करेंगे यह serum कैसे फील होती है, how it will feel की बात करें तो नॉन स्टिकी है, आपको कोई भी फ्रेग्रेंस वगैरह की भी टेंशन नहीं है, फ्रेग्रेंस इसकी अच्छी देखने को मिलती है, नो इश्यू।
एब्सॉर्प्शन की बात करें, कुछ लोग पूछेंगे कि क्या इसका एब्सॉर्प्शन है वो लेट होता है, जल्दी होता है, तो इसका एब्सॉर्प्शन बहुत ही जल्दी है वो हो जाता है, जिससे कि यह कंफर्टेबल टू यूज है वो बन जाती है। रिजल्ट कब मिलेंगे इसकी बात करें तो आपको दो से तीन महीने लगातार retinol serum को इस्तेमाल करना पड़ेगा, तब आपको जबरदस्त तरीके से रिजल्ट है वो देखने को मिलेंगे। अब मैं बात करूंगा Benefits की, मतलब कि mamaearth की ये जो retinol face serum आती है इसको इस्तेमाल करने के बाद भी आपको क्या क्या फायदे होंगे इसकी बात करें तो इसके ऊपर जैसा कि मेंशन है साइंस ऑफ एजिंग, मतलब कि जो आपके एजिंग के इफेक्ट है उसको ये कम करने का काम करेगी। जब नॉर्मली है वो एज बढ़ती जाती है तब स्किन है वो जवाब देती है और इसके जो साइंस है वो देखे जाते हैं, मतलब कि एजिंग के आपको अगर जो सिम्टम्स है वो देखने हैं तो मतलब wrinkles और fine lines सबसे बड़ी समस्या रहती है एजिंग की। जैसे जैसे एज बढ़ती है चेहरे की जो ऊपर की चमड़ी है वह ढीली पड़ने लगती है, wrinkles है वो आने लगती है, fine lines की प्रॉब्लम होती है। तो रेटिनॉल wrinkles, fine lines और एजिंग के इफेक्ट को कम करने के लिए सबसे बढ़िया इंग्रेडिएंट रहता है। इसके अलावा अगर किसी महिला या फिर पुरुष को हाइपर पिगमेंटेशन की समस्या है तो वो भी retinol serum को जरूर इस्तेमाल करें। हाइपर पिगमेंटेशन के लिए बहुत ही बढ़िया इंग्रेडिएंट यह माना जाता है और यह सीरम बहुत ही बढ़िया है वो काम करेगी। स्किन को ओवरऑल क्लियर बनाने, स्किन को स्मूथ बनाने के लिए यह सीरम काम करेगी, जिसके लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक और सलाह देना चाहूंगा कि आप अगर आपकी स्किन सेंसिटिव वगैरह है तो आपको पेस्ट टेस्ट है वो जरूर लेना है इस्तेमाल करने से पहले। पेस्ट टेस्ट के लिए आप क्या कर सकते हैं, सीरम को अपने हाथ की स्किन पर लगा या फिर आप नेक की स्किन के ऊपर या फिर कान के पीछे कहीं पर भी सीरम को लगाकर देख सकते हैं, इरिटेशन महसूस नहीं होता है तो आप इसको कंटिन्यू है वो लगा सकते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो कोई भी साइड इफेक्ट है वो देखने को नहीं मिलता, आप बिना किसी झिझक के इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों यह था Mamaearth retinol face serum का review. इसमें मैंने आपको सीरम के बारे में भी जानकारी दी और रेटिनॉल क्या है। रेटिनॉल एक एक्टिव होता है जो कि Anti aging के लिए बहुत ही बढ़िया काम का इंग्रेडिएंट रहता है, तो इसके बारे में आपको डिटेल मिल गई होगी। तो दोस्तों अगर आपका कुछ भी अभी सवाल रह गया है तो सवाल है तो आपको कमेंट करना है, हम आपको रिप्लाई देंगे। ऐसे ही बढ़िया videos के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।